हे गाइस, तो स्वागत है आप सबका टीम सर। मैं बात करने वाला हूँ अपना आज के लिए जो मैच यहाँ से रहने वाला है और ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट मैच है। ये मैच तुम समझ रहे हो पाकिस्तान के लिए भी इंपॉर्टेंट है, ये मैच न्यूजीलैंड के लिए भी इंपॉर्टेंट है, ये मैच इंडिया के लिए भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इंडिया के अब बहुत बहुत कम चांसेस है सेमीफाइनल में पहुंचने के। इंडिया सिर्फ सेमीफाइनल में तभी पहुंच सकती है अगर पाकिस्तान जीते, और जीते तो जीते बट सिर्फ इतने मार्जिन से जीते कि वो इंडिया की अंडर क्रॉस ना कर जाए। और भाई मैं बोलूँगा न्यूजीलैंड को तो सर जीतना है, वो थोड़े बहुत मार्जिन से जीत जाएंगे, बहुत है। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट मैच जो है बनने वाला है तीनों ही टीम्स के लिए। अब बाकी क्या कुछ इस मैच के रिलेटेड जो है प्रेडिक्शन रहते हैं कि आप टीम बना सकते हो, सारी चीज़ें करेंगे डिस्कस आगे वीडियो में, तो वीडियो को आखिर तक देखते रहना और साथ साथ वीडियो पसंद आए लाइक ज़रूर कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब अगर आपने नहीं किया हो तो फटाफट से कर लो, किसका वेट कर रहे हो, तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना और Telegram Channel भी ज्वाइन कर लेना। बाकी आपको मैं आगे एक ऐसे ऑफर के बारे में बताऊंगा जो सिर्फ आपके लिए है। वो क्या है कि भाई एक नहीं, दो नहीं, मैं बोला पाँच नहीं जो डेली बताते हैं, दस नहीं, पूरी की पूरी बीस टीम आप लगा सकते हो जहां पर आपका लॉस नहीं होगा, क्योंकि फ्री लगा सकते हो। ठीक है, तो बीस टीम आप लगा सकते हो जहां पर आपका लॉस होगा नहीं और ज़्यादा से ज़्यादा आप टीम लगाओगे जीतने का मौका बन रहेगा। एक करोड़ रुपए मैं बोलूँगा आप जीत सकते हो, बट वो कैसे, कहाँ पर, क्या है, सारी चीज़ें आगे डिस्कस करेंगे, तो मिस बिल्कुल नहीं करना है, आखिर तक वीडियो को देखना। बाकी करते हैं शुरुआत अपने इस मैच की। सेवन थर्टी रहेगी इस मैच के लिए। दुबई इंटरनेशनल स्टेडियम में भाई जो मुकाबला रहने वाला है, मैच नंबर उन्नीस, तेरह मैचेस हो चुके हैं इस ग्राउंड पर, पांच बैटिंग फर्स्ट चेज करने वाली टीम ने आठ मैचेस जीते। शुरुआत में दुबई के मैचेस में क्या हो रहा था, पेसर्स को अच्छे खासे विकेट मिल रहे थे। अब चूंकि मैचेस थोड़े से मैं बोलूँगा आगे बढ़ते चले गए इस ग्राउंड पर, स्पिनर्स भी काम में आ रहे हैं और फिलहाल के लिए स्पिनर्स आपको ज़्यादा विकेट लेते हुए दिख रहे हैं। ठीक है, जैसे कि अभी ट्वेल्थ ऑफ अक्टूबर को मैच हुआ था, इसमें काफ़ी कम ही विकेट गिरे थे, तीन तीन विकेट दोनों टीम के थे, बांग्लादेश और साउथ अफ्रीका, तीन विकेट पेस के, तीन विकेट स्पिन के। उससे पहले जो मैच हुआ इलेवंथ ऑफ अक्टूबर को, वहाँ तीन विकेट पेस के थे, आठ विकेट स्पिन के देखने को मिले थे। यहाँ पर अगेन नाइन्थ ऑफ अक्टूबर को बराबर विकेट थे और नाइन्थ ऑफ अक्टूबर को ही एक और मैच था जहाँ छह विकेट पेस के और नौ विकेट स्पिन के थे। तो कहीं ना कहीं देखो जैसे जैसे मैचेस आगे बढ़े, पेसर्स का दबदबा कम नहीं हुआ है, बट स्पिनर्स भी बराबरी में फिर आ गए। बाकी अगर टोटल विकेट्स की बात की जाए जो अभी तक इस ग्राउंड पर मैचेस हुए टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के, तो उनमें देखा जाए तो अठारह विकेट पेस के पहली इनिंग में, इक्कीस विकेट है सेकंड में। स्पिनर्स की बात की जाए तो पहले में छब्बीस और सेकंड में इक्कीस विकेट अभी तक जो है वो देखने को मिल जाते हैं। ओवरऑल सैंतालीस विकेट स्पिन के, उनतालीस विकेट पेसर्स के। आते हैं जरा पाकिस्तान वुमेन की तरफ से भाई जो प्लेइंग इलेवन आज के लिए रहती है और क्या कुछ इनकी तरफ से है। तो फातिमा सना का कुछ ऐसा है कि मे बी वो अभी आ चुके हैं, मे बी नहीं आ चुकी हैं वापस, ठीक है, टीम के साथ में, तो ये एक रहेगा। बट इन केस अगर फातिमा सना खेलती है, मे बी पाकिस्तान बेहतर खेल सकती है। लास्ट में तो वो बड़ा ख़राब खेला था, एटलीस्ट फातिमा सना की कप्तानी ही ठीक थी फिर उस केस में। तो, तो फातिमा सना इन केस अगर खेलती है तो I think कि यहाँ से इंपॉर्टेंट भी रहेंगी, बट अगर नहीं खेलते तो फिर आपको सेम प्लेइंग इलेवन यहाँ से खेलते हुए दिख सकती है, जिसमें कि सिदरा एंड मुनीबा अली ओपन करती हुई दिख जाएंगी। तीनों ने ही अभी तक ज़्यादा कुछ खास किया नहीं है। सिदरा अमीन ने दो मैचेस नंबर तीन पर खेले, एक मैच ओपन करके देखा, अभी तक तो फ्लॉप रही है और अभी के लिए काफ़ी अच्छी चल रही है न्यूजीलैंड की जो बॉलिंग है, तो चांसेस है कि भाई आज के लिए ज़्यादा ओपनिंग जो है इनके टिके ना और दोनों जल्दी आउट हो सकती है। बाकी अगर रिस्क लेना है तो आई थिंक फिर मुनीबा अली अपने पास में है डिसेंट ऑप्शन, जो थोड़ा स्लो खेलती है तो मैं भी थोड़ा रुक कर आज के लिए खेल जाए। बाकी उसके बाद में सदफ समास है, लास्ट मैच खिलाई गई थी, तीन रन बनाए थे। अब बॉलिंग ये ज़्यादा करती नहीं तो ज़्यादा उम्मीदें मत रखना, जीरो विकेट थे इनके नाम पिछले मैच में। निदा दार, एक तो पाकिस्तान की हार का कारण ये भी रही है, तीन मैचेस और तीनों में अब तक निदा दार विकेटलेस है, इनसे ज़्यादा बेहतर ऑलराउंडर तो फिर सना मीर ही हुआ करती थी। किस किस को याद है वैसे, जो वुमेन्स क्रिकेट में बोलूँगा पहले से फॉलो करते हैं उनको याद होगा सना मीर। बाकी आ, वैसे अगर बात की जाए निदा दार की तो अभी तक ज़्यादा कुछ खास किया नहीं है। अब चूंकि इस पिच पर ठीक है, स्पिन हो रही है मैं बोल सकता हूँ। निदा दार का जो बॉलिंग रिकॉर्ड है वो अगेंस्ट न्यूजीलैंड काफ़ी ठीक ठाक है, तो अगर पिक करना चाहो तो डेफिनेटली एक ऑप्शन अपने पास में है निदा दार का। बाकी एक चीज़ है कि इन्होंने एटलीस्ट रन तो बनाए हैं, तो उतना कुछ ऐसा नहीं है कि पॉइंट्स बिल्कुल नहीं दिए हैं, तो निदा दार उस हिसाब से कहीं ना कहीं हम पिक कर सकते हैं। बाकी उसके बाद में उमामा सोहेल है, पहला मैच अठारह रन दो विकेट, दूसरा मैच तीन रन एक, तीसरा मैच तो ये फ्लॉप ही रही थी। बाकी बॉल बैटिंग बॉलिंग दोनों करेंगे और बैटिंग में भी थोड़ा सा ऊपर आती है बाकी सबसे, तो एक इंपॉर्टेंट पिक तो यहाँ से ये भी है पाकिस्तान की तरफ से। बाकी उसके बाद में आलिया रियाज है, जीरो चार छब्बीस, इनका थोड़ा ग्राफ ऊपर की तरफ जा रहा है। बाकी जीएल वगैरह में अगर ट्राई करना चाहो तो आई थिंक कर सकते हो। एसएल के लिए आलिया रियाज उतना अच्छा ऑप्शन नहीं है, क्यों? क्योंकि बॉलिंग तो करा नहीं रही है और सिर्फ बैटिंग से आई डोंट थिंक उतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अपने पास में दूसरे भी अच्छे प्लेयर्स हैं पिक करने के लिए। नेक्स्ट यहाँ से फिर इरम जावेद है, इनकी विकेट कीपर तो आई डोंट थिंक उतना अच्छा ऑप्शन है यार। मुनीबा अली आप विकेट कीपर में फिर रख सकते हो, ठीक है। अपने पास में दो तीन ऑप्शन है, मैडी ग्रीन है, आ, उसके बाद में यहाँ से क्या बोलते हैं मैडी ग्रीन रहेंगी, इरम जावेद रहेंगी, मुनीबा अली है, तो ये कुछ अच्छे ऑप्शन है विकेट कीपर में, जिसमें मुनीबा अली ओपन करेंगे तो वो एक डिफॉल्ट ऑप्शन बन जाती है। मैडी ग्रीन, इरम जावेद ये बहुत नीचे आती है बैटिंग में। उसके बाद में नेक्स्ट यहाँ से तुबा हसन है, ज़्यादा इनको विकेट मिले नहीं है, पिछले तीनों मैचेस विकेट लेस है। उसके बाद में यहाँ से Aroob Shah last match bowling कराई गई बट विकेट इनके नाम भी जीरो थे। एंड दोनों ही बॉलर ओवरऑल अगर देखा जाए तो एसएल के लिए तो उतनी अच्छी चॉइस देखो रहेंगी नहीं, बट मिनी जीएल वगैरह में आप डेफिनेटली अगर ट्राई देना चाहो तो उनको दे सकते हो, क्योंकि ऐसी बॉलर है जिनको अगर बैट्समैन भाई मारने के लिए गई तो उस केस में फिर ये विकेट निकाल लेती है। और अभी तक तीनों मैचेस में ऐसा इनके साथ हुआ नहीं है, तो उनको विकेट अभी तक ज़्यादा नसीब में नहीं हुए। एंड बाकी अगर बॉलर्स पिक करने हैं तो आई थिंक सादिया इकबाल सबसे बेस्ट है। इवन एक बिल्कुल ही जो मैच इनके हाथ से निकला उसमें भी सादिया इकबाल ने एक ना एक विकेट तो भाई वो निकाल ही लिया। बाकी पिछले तीन मैचेस में पांच विकेट है सादिया इकबाल के नाम। नासरा संधू की बात की जाए, पहला मैच अच्छा किया था, बाकी के दो मैचेस में इनके नाम है विकेटलेस। तो आई थिंक अगर बॉलर्स में से पिक करना है तो सबसे पहली प्रायोरिटी तो यहाँ से सादिया इकबाल हो सकती है। बाकी नासरा संधू सेकंड पे आप रख सकते हो, अगर जगह बन पाए तो आप बिल्कुल रख लेना, अदरवाइज छोड़ सकते हो।
तो ये है पाकिस्तान वुमेन की तरफ से भाई पूरी प्लेइंग इलेवन। बाकी अगर बेंच की बात की जाए तो बेंच पे इनके पास में है गुल फेरोजा, फातिमा सना इनकेस अगर खेलती हैं तो इंपॉर्टेंट रहेंगी, क्योंकि फातिमा सना ने देखो दो मैचेस खेले हैं और दोनों में अच्छे पॉइंट्स उन्होंने दिए थे, तीस रन दो विकेट और एक मैच में तेरह रन दो विकेट है। गुल फेरोजा फ्लॉप रही, दो और जीरो रन। उसके बाद में तासमिया रुबाब और दियाना बैग है। दियाना बैग इंजर्ड हो गई थी, तासमिया रुबाब का तो ऐसा है कि ज़्यादा अच्छा रिसेंट फॉर्म इनका रहा नहीं है एंड चांसेस थोड़े से कम रहेंगे, बट मे बी चूंकि दुबई की पिच है तो हो सकता है भाई यहाँ से अरूब शाह या फिर तूबा हसन की जगह पर तासमिया रुबाब को शामिल ये कर ले। ओवर्स की बात की जाए, पिछला मैच इनका जो था वो ग्यारह ही ओवर में खत्म हो गया था एंड बड़ी अजीब सी मैं बोलूँगा अभी के लिए बॉलिंग रही है इस टीम की तरफ से। फातिमा सना एटलीस्ट तो मैं बोलूँगा थोड़ा तो सही से चल रहा था यहाँ से बॉलिंग का। पिछले मैच में किसने ही कप्तानी की और बड़ी ख़राब की थी। आ, सादिया इकबाल का होता ही है कि वो पावर प्ले में बॉलिंग करती हैं और साथ साथ वो मिड ओवर्स में भी आती है बॉलिंग करने, तो इनका तो एक तरीके से है कंफर्म। उसके बाद में निदा दार ने एक और डाला दूसरा, सदफ समाज ने एक और डाल दिया चौथा, उमामा सोहेल से एक और कराया गया छठा, बाकी यहाँ से नासरा संधू ने दो ओवर डाले सातवां नौवा, अरूब शाह ने दो ओवर डाले आठवां और दसवां, और तूबा हसन से एक और कराया ग्यारह और मैच खत्म करवा दिया। तो ये थी भाई इनकी जो पाकिस्तान की तरफ से लास्ट मैच में डाले थे ओवर। अब आज के लिए क्या हो सकता है, सादिया इकबाल पावर प्ले में आपको बॉलिंग करते हुए दिख जाएंगी, power play plus mid over इनके आते हैं। निदा दार का भरोसा नहीं है भाई, ये कभी बहुत लेट बॉलिंग करने आती है और कभी ये बहुत जल्दी बॉलिंग करने आ जाती है, ठीक है। तो इनका मैं बोलूँगा थोड़ा सा वो सिचुएशन टाइप डिपेंड रहता है कि कब इनसे कब बॉलिंग कराई जाए। उसके अलावा सदफ समाज चांसेस कम है बॉलिंग करने के। ओमामा सोहेल आपको power play plus mid over में बॉलिंग करती हुई दिख सकती है। नासरा संधू हो सकता है आपको मिड ओवर प्लस एक ओवर इनका डेथ में भी आ जाए, और शायद अरूब शाह का भी कुछ ऐसा ही है कि मिड ओवर प्लस डेथ में इनकी तरफ से आपको एक ओवर देखने को मिल जाए। तूबा हसन मोस्टली मिड ओवर्स में बॉलिंग कराती है, और अगर तासमिया रुबाब खेलती हैं वो शुरुआत में बॉलिंग डालेंगी और साथ साथ आपको डेथ में बॉलिंग डालती हुई दिख जाएंगी। आते हैं ज़रा दूसरी टीम जो कि है न्यूजीलैंड। बट उससे पहले आपके लिए जो ऑफर था वो तो मैं बता दूं, बट उससे पहले आपको करना है क्या, उससे पहले आपको जाना है डिस्क्रिप्शन में, डाउनलोड लिंक आपको मिल जाएगा My11Circle का, डाउनलोड कर लेना। और ध्यान रखना ये जो पूरा जो ऑफर है ये सिर्फ आपके लिए ही है, सिर्फ अपने सब्सक्राइबर्स के लिए है, न्यू यूजर्स के लिए है, तो लिंक से ही एक्टिवेट होगा। तो डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है उसी से आपको डाउनलोड करना है, रजिस्टर करना है। और भाई आप आज के लिए आप एक नहीं दो नहीं पूरी की पूरी बीस टीम आप लगा सकते हो। आप बीस टीम लगाओगे, ज़्यादा से ज़्यादा टीम लगाओगे, ज़्यादा से ज़्यादा आपके जीतने के चांसेस बनेंगे वो एक करोड़ रुपए। और मैं बोलूँगा ज़्यादा ही लगाना, क्यों? क्योंकि देखो कैश पैसा तो रिफंड आने वाला है, लॉस आपका हो नहीं रहा, तो ट्राई करो बीस टीम लगाने का। और साथ ही साथ आ, एक करोड़ रुपए आप मैं बोलूँगा सीधा जीत सकते हो। मैं क्या अगर लीग आप जीत जाते हो, वो आपका पहला कॉन्टेस्ट है, तो आप सीधे एक करोड़ रुपए जीत सकते हो। और साथ साथ आपको बीस परसेंट का एक्स्ट्रा कैश भी मिल सकता है आपके पहले deposit पर। मान लो आप हज़ार रुपये deposit करते हो तो बीस परसेंट बनता है दो सौ रुपये, तो आपके वॉलेट में आएंगे बारह सौ रुपये। आपके बैंक से सिर्फ हज़ार कटे, बट आपके वॉलेट में पहुँचे बारह सौ, जिसको आप कैसे भी कहीं भी यूज़ कर सकते हो, कोई लिमिटेशन नहीं है। बस ध्यान रखना deposit के वक्त एक कोड यूज़ होगा जो मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया, तो वो भी ज़रूर देख लेना, लिंक के साथ में ही मैंने डाला हुआ है। एंड उसके अलावा पंद्रह सौ रुपये का आपको कैश बोनस भी मिलने वाला है, तो मिस नहीं करना, बहुत सारी चीज़ें हैं।
और रजिस्टर करने के एक घंटे के अंदर अंदर ज्वाइन कर लेना, अदरवाइज फ्री ऑफर चला जाएगा, तो ध्यान रखना है बात। बाकी अगर उसके अलावा बात करें अपनी न्यूजीलैंड की तरफ से भाई जो आज के लिए प्लेइंग इलेवन है वो क्या रहती है, तो देखो न्यूजीलैंड की प्लेइंग इलेवन में क्या है कि सुजी बेट्स, जॉर्जिया प्लीमर ओपन करती हुई दिख जाएंगी। जिस तरीके की फिलहाल के लिए बॉलिंग लाइनअप है पाकिस्तान की तरफ से, दोनों ओपनर ले सकते हो। प्लीमर पहले मैच 34, दूसरे में फ्लॉप हुई थी, तीसरे में 53 बना है। बेट्स की तरफ से भी वो फ्लॉप तो नहीं हुई है, 27 20 17 रन थोड़े से कम है बट आए ज़रूर है। उसके अलावा नेक्स्ट यहाँ से अमेलिया कर है जो एज एन ऑलराउंडर काफ़ी इंपॉर्टेंट बनती है, तीनों ही मैचेस में अच्छे खासे पॉइंट्स दिए, पिछले दो में तो बहुत ज़्यादा दिए। और उसके बाद में आती है बारी सोफी डिवाइन की, पहला मैच 57, दूसरा 7, तीसरा 13 नॉट आउट है यहाँ से इनका स्कोर। रिकॉर्ड के आगे बात करेंगे कैसा इनका रिकॉर्ड है। और पिछले मैच में इन्होंने बॉलिंग कराई थी, हो सकता है इस मैच में भी एक दो और बॉलिंग कराई कि भाई वो इंपॉर्टेंट मैच है, क्योंकि एक तरीके से देख लो तो एक्सपीरियंस यहाँ पर काम आने वाला है। बाकी नेक्स्ट यहाँ से ब्रूक हैलिडे है, लास्ट मैच दो रन दो विकेट, सॉरी लास्ट मैच इनकी बॉलिंग नहीं आई थी, उससे पहले दो रन दो विकेट थे। नेक्स्ट उससे पहले 16 रन इन्होंने बनाए थे, तो दो मैच में ठीक ठाक सा ही परफॉर्मेंस रहा है। बाकी पिछले मैच में ब्रूक हैलिडे ने बॉलिंग कराई नहीं तो ज़्यादा भरोसेमंद तो देखो है नहीं, किसी मैच में बॉलिंग करा रही है किसी में नहीं, तो फिर स्मॉल लीग के लिए ऑब्वियसली इंपॉर्टेंट नहीं बनती है फिलहाल के लिए। नेक्स्ट यहाँ से मैडी ग्रीन है जो कि आपको विकेट कीपर मिल जाएगी, इजी गेज है जो आपको विकेट कीपर सेक्शन मिल जाएंगी। बैटिंग बॉर्डर बहुत नीचे है तो इसी वजह से मुनीबा अली एक डिफ़ॉल्ट ऑप्शन बनती है विकेट कीपर के लिए। बाकी दोनों में से अगर जीएल मिनी जीएल में किसी को ट्राई कर रहे हो तो वो मैडी ग्रीन हो सकती है, क्योंकि मैडी ग्रीन की तरफ से ना जब बैटिंग कोलैप्स होता है कभी कभार तो कुछ इस तरीके का परफॉर्मेंस आ जाता है कि भाई तीस पैंतीस रन की तरफ से देखने को मिल जाता है। तो mini GL GL type teams में आप ट्राई कर सकते हो। एसएल में I don't think उतना अच्छा ऑप्शन ये बनने वाली है। बाकी लीफ कास्परेक है, अब जिन्होंने ध्यान दिया होगा लास्ट न्यूजीलैंड की वीडियो पर उनको पता होगा कि लीफ कास्परेक अगर टीम में आई है तो भाई पिक करना ही करना है। और देख लो दो विकेट यहाँ से निकाल दिए। आज के लिए भी इवन पूरे चांसेस रहेंगे कि लीफ कास्परेक अगेन अच्छा परफॉर्मेंस कर सकती है। बाकी यहाँ से रोजमेरी मायर है। अब लास्ट मैच देख के ड्रॉप मत कर देना, इवन अगर पहले बॉलिंग होती है न्यूजीलैंड की, आई थिंक ये सीवीसी ऑप्शन भी बन सकती है आपके लिए। अमेलिया कर के साथ में चार विकेट दो विकेट पहले दो मैचेस में थे, तीसरे में भी इन्होंने बॉलिंग काफ़ी बढ़िया कराई थी, विकेटलेस रही अनफॉर्चुनेटली। बाकी ली ताहू पहला मैच तीन विकेट, बाकी दो में जीरो जीरो। एडन कार्सन की बात की जाए बॉलिंग काफ़ी ठीक रही है। आ, बाकी आज के लिए अगर देखा जाए तो आप चारों बॉलर्स को भी पिक कर सकते हो इनको, और अगर चार में से तीन के साथ में जाना चाहो तो आई थिंक यहाँ से रोजमेरी मायर को तो छोड़ना मत, लीफ कास्पर भी इंपॉर्टेंट बनती है, ताहू या एडन कार्सन में से किसी एक के साथ में जा सकते हो, जिसमें एडन कार्सन फिलहाल के लिए ज़्यादा कंसिस्टेंट रही है। बाकी ली ताहू भी कम नहीं है क्योंकि पिच जो है वो दुबई की है। तो यह है न्यूजीलैंड वुमेन की तरफ से भाई जो पूरी प्लेइंग इलेवन सब चीज़ है। बाकी अगर बेंच की बात की जाए तो उनके पास में फ्रैन जोनस है, जेस्कर है, मोली बेनफोल्ड, हना रोवे है। चांसेस है कि इस मैच में हना रोवे आ सकती हैं, बट देखना रहेगा किसकी जगह पर, ठीक है। आ, बाकी इसमें हना रोवे ही एक ऐसा पिक है जो इनकेस अगर खेलती हैं तो जिनको आप स्मॉल लीग में भी ट्राई कर सकते हो। बाकी फ्रैन जोनस, जेस्को और मोली पेनफोल्ड इनकेस अगर खेले तो फिर वो जीएल मिनी जीएल के लिए ही रख देना।
अब ओवर्स की अगर बात की जाए तो रोजमेरी मायर वो पावर प्ले में बॉलिंग करती ही है, पहला, पांचवा, ग्यारह और उन्नीसवां ओवर डाला था, एक तरीके से पावर प्ले प्लस डेथ में बॉलिंग करती है। और एडन कार्सन ने भाई पावर प्ले में बॉलिंग कराई, दूसरा, चौथा, छठा ओवर, उसके बाद में बारहवां, एक तरीके से बोल दो कि power play plus mid over इनके रहते हैं। उसके बाद में यहाँ से ली ताहुए सिर्फ दो ही ओवर कराए थे, तीसरा और तेरहवा, क्यों? क्योंकि डिवाइन ने ओवर करा दिए थे। अब डिवाइन की अगर बॉलिंग आएगी तो किसी न किसी के ओवर कटेंगे, चाहे फिर वो एडन कार्सन के हो, चाहे फिर वो किसी और बॉलर के हो। लीफ कास्परक ने चार ओवर कराए, सातवां, पंद्रहवां, सत्रहवां और बीसवां, एक तरीके से देख सकते हैं कि मिड प्लस डेथ ओवर इनकी तरफ से देखने को मिला। उसके बाद में अमेलिया कर है, इनकी तरफ से भी एक तरीके से मिड प्लस डेथ ओवर ही रहते हैं, क्योंकि देखो एक ना एक डेथ ओवर तो अमेलिया कर की तरफ से आता ही है, सत्रहवां, अठारहवां, उन्नीसवां या बीसवां, कोई सा ना कोई सा ओवर तो अमेलिया कर करके जाती है, बाकी मिड में इनके ओवर्स आ जाते हैं। और सोफी डिवाइन अगर बॉलिंग करती है, अगर देखो इनसे प्रॉपर एक वो बॉलिंग कराई जाए ना, तो ये शुरुआत में बॉलिंग करती हुई दिख सकती है आपको, शुरुआत में और साथ में मिड ओवर्स में शायद एक। बाकी इस वेन्यू पर दो मैचेस खेले हैं पाकिस्तान ने, दोनों उन्होंने हारे हैं, न्यूजीलैंड ने एक खेला है जो कि उन्होंने जीता हुआ है। हेड टू हेड की अगर बात करें तो अब तक हो चुके हैं दोनों टीम के बीच में ग्यारह मैचेस, जिसमें आज तक पाकिस्तान की टीम सिर्फ दो ही मैचेस जीत पाई है और नौ मैचेस ऐसे हैं जो कि न्यूजीलैंड ने विन किए हुए हैं। हेड टू हेड में अगर रनों की बात करें तो बेट्स का नाम सबसे ऊपर है, फोर्टी फोर का एवरेज है बेट्स का अगेंस्ट पाकिस्तान ग्यारह मैच में थ्री फिफ्टी थ्री। सोफी डिवाइन का भी एवरेज ऐसा कुछ खराब नहीं है, दस मैच में टू एटी सेवन है, ट्वेंटी एट का एवरेज। आलिया रियाज आठ मैच में एक सौ पच्चीस बनाए हैं, पच्चीस के एवरेज के साथ में आठ मैच तीन बार ये नॉट आउट भी रही है। सिदरा अमीन ने रन भाई काफ़ी अच्छे बनाए हुए हैं अगेंस्ट न्यूजीलैंड, तो अगर रिस्क लेना चाहो तो ले सकते हो। वैसे आ, पाँच मैच में एक सौ ग्यारह रन है, सत्ताईस के एवरेज के साथ में। आ, निदा दार सात मैच में मात्र नाइन्टी टू रन है, थर्टीन का एवरेज, पच्चीस का हाईएस्ट। मैडी ग्रीन सात मैच में एटी सेवन, उनतीस के एवरेज के साथ में, उनतीस का एवरेज इसलिए है क्योंकि ये सात में से चार बार नॉट आउट भी रही है। लाजमी है नॉट आउट रहना क्योंकि काफ़ी नीचे आती है बैटिंग में, बट इस वजह से कहीं आप सीधा एवरेज देखोगे उनतीस का एवरेज है, स्काई रॉकेट, सीधा पिक कर लो, ध्यान रखना। बाकी उसके बाद में मुनीबा अली है जिन्होंने चार मैच में 85 रन अगेंस्ट न्यूजीलैंड बनाए हुए हैं। अब विकेट्स की बात करें तो उसमें अमेलिया कर का नाम सबसे ऊपर है। आ, देखा जाए तो यहाँ से सात मैच में ग्यारह विकेट है। हना रोवे छः मैच में आठ विकेट के साथ में, सोफी डिवाइन आठ मैच में छः विकेट्स हैं इनके नाम। बट एवरेज स्ट्राइक रेट कोई उतना ज़्यादा हाई नहीं है, जिसका ये रीज़न है कि इन्होंने ओवर थोड़े से कम कराए हैं, ऐसा नहीं है कि हर मैच में चार ओवर डाल दिए इन्होंने। बाकी फातिमा सना के नाम तीन मैच में छः विकेट है भाई अगेंस्ट न्यूजीलैंड। ली ताहू छः मैच में छः विकेट है। निदा दार के नाम छः मैच में चार विकेट, थोड़ा महंगा महंगी भी साबित हुई है ये, रन काफ़ी इन्होंने दिए, छत्तीस दशमलव पाँच जीरो का एवरेज है। और एडन कार्सन तीन मैच में तीन विकेट के साथ में। तो ये हमारे भाई आज के लिए जो हेड टू लीडर्स रहते हैं बैटिंग एंड बॉलिंग सेक्शन से। अब जब मैं ऐसे साइड हो जाता हूँ तो इसका मतलब है स्क्रीनशॉट आप ले सकते हो, ठीक है। ऐसा नहीं है कि मैं दो मिनट खड़ा रहूँगा, स्क्रीन पॉज करने का आपके पास में ऑप्शन रहता है, ठीक है। तो किसी का तो मैंने <laughs> कमेंट देखा था, बोल रहा था डेली मैं डिसलाइक करूंगा जब तक तुम साइड में खड़े नहीं होंगे। तो जब मैं ऐसे बोल रहा हूँ और ऐसे मैं साइड में खड़ा हूँ तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो इतनी देर में।
बाकी अगर बात की जाए देखो प्लेयर बैटल की, तो सूजी बेट्स अगेंस्ट फातिमा सना दो बार आउट हो चुके हैं, वो भी 22 बॉल में मात्र 16 रन बनाकर। अमेलिया कर अगेंस्ट सादिया इकबाल एक बार आउट हुई और निदा डार अगेंस्ट मोली पेनफोल्ड एक बार आउट हो चुके हैं 7 बॉल में 6 रन बनाकर। बाकी अगर बात की जाए अपनी My11Circle की टीम की तो देख लेते हैं, बट उससे पहले आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से डाउनलोड कर लेना और 20 टीम वाले ऑफर को ज्वाइन कर लेना, क्योंकि आप 20 टीम देखो लगा सकते हो और लॉस आपका होगा नहीं, तो है ना फायदे वाली चीज़। और साथ साथ 20% का आपको एक्स्ट्रा कैश भी मिलने वाला है आपके पहले deposit पर, उसके लिए एक मैंने कोड डाला हुआ है डिस्क्रिप्शन में, वो ज़रूर ध्यान से देख लेना, यूज़ कर लेना उसको। बाकी देखो टीम की बात करें तो मुनीबा अली, प्लीमर, सुजी बेट्स दोनों ओपनर को पिक किया हुआ है। बाकी सोफी डिवाइन, अमीलिया कर, निदा डार, उसके बाद में सोहेल है, देन यहाँ से सादिया इकबाल, बाकी रोजमेरी मायर, ली ताहू एंड कास्पेरिक को पिक किया हुआ है। कैप्टन के अमेलिया कर, वाइस कैप्टन मैंने रिस्क लिया है रोजमेरी मायर के ऊपर। बाकी वाइस कैप्टन अगर आप चाहो तो यहाँ से भाई सूजी बेट्स या फिर डिवाइन भी ट्राई कर सकते हो। तो ये जाती है फिलहाल के लिए टीम एंड सारी चीज़ें। बाकी वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया हो तो फटाफट से वो भी कर लो। एंड, uh, बाकी ऑल द बेस्ट इस मैच के लिए, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही ज़्यादा जल्द।